अस्सलाम वालेकुम dear students. Dear students, welcome back to my class. आज हम जिस मिनरल रिसोर्स के बारे में पढ़ने वाले हैं that is natural gas. Natural gas is found along with the mineral oil in oil fields. जो नेचुरल गैस होता है वो हम uh, जो मिनरल ऑयल होता है ना, जो हम ऑयल इस्तेमाल करते हैं uh, अपनी गाड़ियों में या मतलब जहाज़ों में या दूसरी मतलब और भी बाकी चीज़ों में जो हम ऑयल इस्तेमाल करते हैं, वहीं से हमें, जहाँ से हम वो ऑयल लाते हैं ना, वहीं से हम ये जो नेचुरल गैस होता है वहीं से हम वो भी फाउंड करते हैं। हम वहाँ, वहीं से हम, हमें ये भी नेचुरल गैस भी गैस भी दरियाफ्त होता है। ये जो नेचुरल गैस होता है ना, it is very important source of energy. ये मतलब काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है। ये हम मतलब कुकिंग के लिए भी के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। लाइक आजकल हर एक घर में गैस सिलेंडर होता है या मतलब गैस का चूल्हा होता है जिस पे हम खाना वगैरह पकाते हैं या मतलब गे नेचुरल गैस हम मतलब इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में। या ये जो नेचुरल गैस, आपने देखा होगा कि कोई गाड़ी जो होती है उसमें गैस पेट्रोल, वो पेट्रोल पे नहीं चलती है, वो नेचुरल गैस पे चलती है। हमें ऐसा भी लगता है कि उसमें गैस की स्मेल भी आती है। तो गाड़ियाँ, ये जो नेचुरल गैस है, ये हम एक तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने में इस्तेमाल कर सकते हैं, दूसरा खाना वगैरह का मतलब बनाने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तीसरा ये हम गाड़ियों में, गाड़ियों को रन करने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो it's also use in vehicles. लेकिन uh, जो व्हीकल्स में हम नेचुरल गैस यूज़ करते हैं ना, उसको हम सीएनजी बोलते हैं। आप ये देख सकते हैं कुकिंग गैस की जो के जो सिलेंडर्स होते हैं इस इमेज में यहाँ पे आपको वो देखने को मिलेगी। मतलब ऐसे जो हम घरों में इस्तेमाल करते हैं ना गैस सिलेंडर्स, जो जिन पे हम फिर खाना वगैरह पकाते हैं, वो सिलेंडर्स ऐसे होते हैं। कंजर्विंग नेचुरल रिसोर्स, हमें कैसे कंजर्व करना चाहिए नेचुरल रिसोर्सेज को, या हमें क्यों कंजर्व उनको बचा के रखना चाहिए नेचुरल रिसोर्सेज, ताकि हम खुद अपनी भी ज़रूरियात पूरी करें और दूसरा हम जो मतलब फ्यूचर जनरेशन है उनके लिए भी वो बचा के रखें। तो ये भी हम पढ़ने वाले हैं कि क्यों, कैसे हमें कंजर्व करना चाहिए, किस तरह से हम बचा सकते हैं नेचुरल मिनरल रिसोर्सेज को और कैसे हमें उनका इस्तेमाल करना चाहिए। तो मिनरल रिसोर्सेज आर लिमिटेड, ये किसी हद तक मतलब अर्थ में अवेलेबल है। They will not last forever, ये हमेशा के लिए, जैसे कि इंसान दुनिया में आता है, ये हमेशा के लिए यहाँ पे नहीं रहता है, ये फॉर फिक्सड टाइम पीरियड के लिए यहाँ पे रहता है। तो जब इसका टाइम पीरियड ख़त्म होता है तो वो मतलब इसकी डेथ हो जाती है और इसको दफनाया जाता है। इसी तरह ये जो मिनरल रिसोर्सेज है ना, ये भी कुछ लिमिटेड है, मतलब दुनिया में ये कुछ लिमिटेड है, मतलब ये हमेशा के लिए रहने वाली चीज़ें नहीं है, ये भी कभी ना कभार मतलब ख़त्म होने वाली है। Once used fuel, once used the fuel is exhausted. यहाँ पे क्या है, ये मुझे दिखाई नहीं देता है। Once mineral resources are used they get exhausted. मतलब एक बार जो हम जो भी हम मिनरल रिसोर्स इस्तेमाल करते हैं वो वो मिनरल रिसोर्स हम दोबारा से इस्तेमाल नहीं कर सकते। लाइक अगर आपने कोई मतलब गैस का चूल्हा इसने ये गैस का सिलेंडर इस्तेमाल किया तो वही गैस हम दूसरी बार जो मतलब हमने इस्तेमाल किया जिसमें हमने खाना पकाया वही गैस हम दोबारा से इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि वो ख़त्म हो गए। या पेट्रोल जो हम गाड़ियों में डालते हैं, गाड़ी हमने चलाई तो वही पेट्रोल हम फिर से मतलब इस्तेमाल नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि पेट्रोल हमने गाड़ी में डाला, गाड़ी हमने चलाई तो वो पेट्रोल ख़त्म हो गया। लाइक जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हमने गिलास में पानी रखा, गिलास का वो पानी पिया तो पिया वो ख़त्म हो गया। फिर दोबारा से हम वही पानी इस्तेमाल मतलब वोमिटिंग करके हम फिर से मतलब वो गिलास में पानी डालेंगे, क्या हम वो फिर से पी सकते हैं? नहीं ना, मतलब जो हमने पानी पिया वो ख़त्म हो गया। ऐसे ही जो भी मिनरल रिसोर्स है ना दुनिया में वो लिमिटेड है। एक बार जो हमने ये इस्तेमाल किए तो ये ख़त्म हो गए, वो हम दोबारा से इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। This is why they are called non renewable resources. इसी वजह से इनको नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स बोला जाता है। Non non renewable resources means वो रिसोर्सेज जिनका हम सिर्फ और सिर्फ ज़िंदगी में एक बार इस्तेमाल कर सकते हैं, दोबारा से हम इसको रेवेन्यू नहीं कर सकते, दोबारा से इसको क्रिएट नहीं किया जा सकता है। They take millions of years to form. जो भी मिनरल रिसोर्सेज होते हैं ना ये मतलब काफ़ी ज़्यादा टाइम मिलियंस ऑफ ईयर्स ये मतलब इनको फिर से क्रिएट होने में लगते हैं। If wasted or not used with care, अगर हम इनका इनको ज़ाया करेंगे या इनका इस्तेमाल हम अच्छे से नहीं करेंगे तो ये ख़त्म होते हैं। We will run out of the minerals. अगर हमने इनका मतलब मिसयूज़ किया, इनको गलत इस्तेमाल इनका गलत इस्तेमाल किया या इनको ज़ाया किया तो हम मतलब इनको खो देंगे, हम इनका दोबारा से इस्तेमाल जैसा कि हमने आपको बोला नहीं कर सकते हैं। Therefore we must be careful, very careful while using our mineral resource. तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी हम कोई मिनरल रिसोर्स इस्तेमाल करें तो हमें काफ़ी ज़्यादा केयरफुली वो इस्तेमाल करना चाहिए। लाइक अगर किसी जगह हमें मतलब फिफ्टी परसेंट लगता है तो वहाँ पे ज़रूरी है कि हम फोर्टी नाइन परसेंट ही मतलब इस्तेमाल करें ये मिनरल रिसोर्स। ऐसा नहीं कि हम फिफ्टी परसेंट अगर इस्तेमाल करना है तो हंड्रेड परसेंट वो इस्तेमाल करेंगे या सिक्सटी परसेंट मतलब वो हम इस्तेमाल करेंगे, टेन परसेंट ज़ाया करेंगे, सिर्फ फिफ्टी परसेंट जो हमें चाहिए होता है वो हम मतलब इस्तेमाल करें। या ऐसा भी हो सकता मतलब एक और एग्ज़ाम्पल आप लीजिए, आपको गैस पे घर में कुछ बनाना है तो आपने वो बनाया, लाइक आपको ऑमलेट खा खा के बनाना है तो आपने गैस जलाया, वहाँ पे मतलब फ्राइंग पैन रखा, ऑमलेट बनाया, तो आपने गैस ऐसे ही ऑन ऑन ही छोड़ा, मतलब ऐसे ही उसको बंद नहीं किया, तो ऐसे क्या होता है, ये जो मिनरल रिसोर्स होते हैं वो ख़त्म हो जाता है।
जिनका हम दोबारा से इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो हमें काफ़ी ज़्यादा उनको केयरफुली इस्तेमाल करना चाहिए ताकि हम खुद की भी नीड्स जो भी हमारी ज़रूरियात होती हैं वो भी पूरी करें और दूसरा हम नेचुरल जो फ्यूचर जनरेशन है, आने वाली जो नस्ल है, उनके लिए भी हम मिनरल रिसोर्स का को मतलब बचा के रखें। There are other resources of there are other source of energy which are renewable such as solar energy. दुनिया में और भी मतलब अलग अलग सी एनर्जीज़ होती है जो हम दोबारा से इस्तेमाल, जिनका हम दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं, जो हम रेवेन्यू कर सकते हैं। लाइक सोलर एनर्जी है, उसमें विंड एनर्जी है, उसमें वाटर एनर्जी है। सोलर एनर्जी मतलब जो हम मतलब सूरज की किरणों से इलेक्ट्रिसिटी मतलब जनरेट करते हैं, वो हम दोबारा से रेवेन्यू कर सकते हैं। या विंड एनर्जी मतलब हवा से जो हम एनर्जी मतलब इस्तेमाल करते हैं वो हम दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। या वाटर एनर्जी, पानी से जो जो भी हम इलेक्ट्रिसिटी या कोई और चीज़ें बनाते हैं वो हम दोबारा से इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मिनरल रिसोर्सेज से हम लाइक पेट्रोल जो हम इस्तेमाल करते हैं, नेचुरल गैस जो हम इस्तेमाल करते हैं या बाकी जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं वो हम दोबारा से इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो लिमिटेड है। These resources are unlimited. ये जो रिसोर्स सोलर एनर्जी है या विंड एनर्जी है या वाटर एनर्जी है, ये मतलब अनलिमिटेड है, जितना हम चाहे ये इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इनका भी हमें ज़ाया मतलब मिसयूज़ नहीं करना चाहिए। ऐसा नहीं कि ये अनलिमिटेड है तो हम इनका इस्तेमाल ऐसे ही मिसयूज़ करेंगे, ऐसा नहीं होता है। ये लिमिटेड है लेकिन हमें भी इनका भी हमें काफ़ी ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए। जब भी हम ये एनर्जीज़ इस्तेमाल करते हैं तो सोलर एनर्जी या विंड एनर्जी या मतलब वाटर एनर्जी, इनका भी हमें केयरफुली इस्तेमाल करना चाहिए। तो आपके लिए जो होमवर्क है अब लास्ट में आपको जो क्वेश्चन करके लाना है, तो आपको अपने घर वालों से बोलना है कि अगर हमारे पास पेट्रोलियम या कोल नहीं होगा तो हम किन किन प्रॉब्लम्स को फेस करेंगे, कौन कौन सी प्रॉब्लम्स है जो हमें, जिनका सामना हमें करना पड़ेगा। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अल्लाह हाफिज़।